हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका अपने चैनल logincomputers पे। मेरा नाम है अनूप। तो चलिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि कैसे हम अपने सिस्टम में अपने सिस्टम का पूरा रिपोर्ट निकाल सके कि हमारे सिस्टम में कैसा हार्डवेयर है, क्या सॉफ्टवेयर है, क्योंकि हमारे अपने सिस्टम का रिपोर्ट कई बार ज़रूरत पड़ता है किसी ऑनलाइन असिस्टेंट के लिए। अगर हमें किसी से ऑनलाइन असिस्ट चाहिए कि हमारे सिस्टम के लिए कौन सा ड्राइवर सूटेबल है, कौन सा हार्डवेयर सूटेबल है, तो हमें अपने सिस्टम का रिपोर्ट वहाँ भेजना होगा। तो चलिए आज हम देखते हैं कि ये कैसे अपने सिस्टम का रिपोर्ट निकालेंगे। तो आइए अब चलते हैं अपने डेस्क पे। तो सबसे पहले हमें विंडो आर टाइप करना होगा और इसमें टाइप करना होगा msinfo32। तो इस पर टाइप करके हमें ओके कर देना है। तो ओके करते ही हमारे सामने हमारे system information की एक रिपोर्ट खुल जाएगी। तो इसमें हमें सिस्टम के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन दिख रहा है, जैसे कि ये कौन सा विंडो डला हुआ है, इसमें कौन सा ओएस मैन्युफैक्चरर है, सिस्टम मॉडल क्या है हमारा, बायोस वर्जन क्या है, ये सारी चीज़ें, रैम और ये सब सारी इन्फॉर्मेशन निकल के सामने आ रही है। और ये अगर अलग-अलग भी देखें हम तो देखिए ये पूरा हमारा हार्डवेयर का जो है पूरा इन्फॉर्मेशन इसमें है, मदरबोर्ड, प्रोग्रामिंग और क्या क्या है इसमें सारा कुछ दिख रहा है, मेमोरी है, हर चीज़ है, कंपोनेंट भी है। तो फ्रेंड्स यही हमारा सिस्टम समरी में है, सारा कुछ आ रहा है। तो, तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम इसका अपना रिपोर्ट निकालेंगे। तो सबसे पहले हमें फाइल पे जाना है और फाइल पे जाके ये एक ऑप्शन आ रहा है सेव का, या फिर हम कंट्रोल एस भी कर सकते हैं। तो हम सेव पे क्लिक कर रहे हैं और यहाँ मैं डेस्कटॉप का लोकेशन दे दे रहा हूँ और यहाँ पे फाइल का नाम लिख देता हूँ S Y S T M system info. तो ये जो हमारा फाइल सेव होगा डॉट एन एफ ओ एक्सटेंशन में सेव होता है। तो इसको सेलेक्ट करके हम सेव कर देंगे तो ये हमारे डेस्कटॉप पे सेव हो जाएगा। तो चलिए सेव पे क्लिक कर देते हैं और ये पहले से ही मेरा सेव है, तो वैसे मैं फिर दोबारा से कर देता हूँ तो ये रिप्लेस कर देगा उसको। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है सेव होने में। तो देखिए मैं वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप नहीं करूँगा ताकि आपको पता चल जाए कि कितना टाइम लगता है। तो ये रिपोर्ट जनरेट होने के बाद आप किसी को भी इसको भेज सकते हैं और अपने सिस्टम का इंफॉर्मेशन भेजने से आपको ऑनलाइन असिस्ट आसानी से मिल जाएगी और सामने वाला भी समझ जाएगा कि क्या इन्फॉर्मेशन है आपके सिस्टम का। तो चलिए देखते हैं कितना टाइम लगता है। और तब तक के लिए मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अगर चैनल पर नए हैं तो हमारे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड्स के बीच में ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दें। यहाँ लग रहा है कि लगभग डेढ़ मिनट का टाइम लगेगा, डेढ़ से दो मिनट का, देखते हैं।
ये काफ़ी टाइम लगा रहा है, देखते हैं कितना देर लगता है। जब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए लीजिए हो गया हो गया, कंप्लीट हो गया हमारा। तो अब चलते हैं इसको क्लोज करके डेस्कटॉप पे। जब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना मेरे। और ये देखिए msinfo आ गया है मेरा सेव होके। तो इसको ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए ये हमारा ओपन हो गया। तो ऐसे ही इसको हम किसी को भी अगर भेजेंगे तो वो ओपन करके हमारा देख पाएगा। तो बताइए कैसा लगा आपको आज का हमारा इन्फॉर्मेशन। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के बीच से शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरी ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो आती हैं उसकी नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।